हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों यहाँ पर डेली की तरह यहाँ पर हिंदी का फुल टेस्ट लगाया जाता है। बहुत ही बेहतरीन क्लास इस समय चल रही है। अगर आप लोग यहाँ पर बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग डेली का डेली यहाँ पर टेस्ट सीरीज ये आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सभी को जय हिंद, सभी को जय हिंद। चलिए रिफ्रेश कर लीजिए, क्लास स्टार्ट हो गई है, सभी लोग रिफ्रेश कर लीजिए। चलिए आवाज़ आ रही है तो एक बार क्लियर कर दीजिए, थोड़ा सा मुस्कान के साथ साथ थम्स अप कर दीजिए, हमें पता चल पाए कि आप लोगों के पास आवाज़ आ रही है। चलिए आवाज़ आ रही है, रेडी? <clears throat> चलिए तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि हिंदी वर्णमाला में अंतःस्थ व्यंजन कौन से हैं। हिंदी वर्णमाला में अंतःस्थ व्यंजन कौन से हैं, उनतालीस को ऑप्शन देना है। चलिए यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा उनतालीस नंबर में। तो देखिए काफ़ी लोगों के जवाब यहाँ पर आ चुके हैं। देखिए आपका उनतालीस का जो ऑप्शन बनेगा कौन सा बन जाएगा। चलिए ऑप्शन देखिए बी नंबर है, यहाँ पर जो या रा ला वा ये होते हैं आपके अंतःस्थ व्यंजन होते हैं, याद रखेंगे अंतःस्थ, ठीक है ना। और वहीं पर जो आपके ये वाले व्यंजन है, है ना, सा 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 हा, ये आपके ऊस व्यंजन आपके होते हैं, ठीक है। ये जो आपके छत्र ज्ञा है, ये चार जो आपके होते हैं आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं। और इनके बारे में तो आप लोग जानते होंगे, ये स्पर्श व्यंजन या इन्हें तालब व्यंजन के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन क्या गया यहाँ पर, आंसर आपका बी नंबर राइट हो गया। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है कि किस छंद में छब्बीस मात्राएं होती हैं तथा चौदह और बारह पर यति होती है। यति मतलब आपका ठहराव होता है, मतलब ठहराव, है ना। तो देखिए आपका जवाब क्या हो जाएगा, देखो छब्बीस मात्राएं जब भी आपसे दे दे तो आपको बताना है गीतिका, क्या गीतिका। जब यहाँ पर अट्ठाईस मात्राएं दे दे तो आपको बताना है हरि गीतिका, क्या बताना है हरि गीत का। अगर अट्ठाईस देता है तो हर जोड़ दीजिए, अट्ठाईस हो जाएगा, और छब्बीस अगर है तो आपका गीत का हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर राइट हो जाएगा। एक पहचान और होती है कि पद के अंत में लघु गुरु होना अनिवार्य है। ये आपकी परिभाषा के अकॉर्डिंग होता है कि जब इसका अंत होता है अर्थात पद के अंत में लघु या गुरु होना अनिवार्य होता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से असंगत अर्थात गलत विलोम शब्द युग्म आपका कौन सा है, इकतालीस नंबर में। यहाँ पर जो जवाब है आपका राइट क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर आपका दिया गया है घात का होता है प्रतिघात, क्या दिया है, घात का दिया है प्रतिघात दिया गया है, जो कि भाई ये आपका सही दिया गया है। फिर यहाँ पर प्रसारण का हो जाएगा संकुचन, ये भी आपका सही दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर दिया है शाश्वत का दिया है, शाश्वत का विलोम भाई नश्वर होता है ना, शाश्वत का नश्वर होता है, ये ऑप्शन जो सी दिया है ये गलत दिया गया है। और खग का हो जाएगा मरग, मतलब ऑप्शन जो है वो आपका सी नंबर सरासर आपका गलत दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है प्रश्न संख्या बयालीस और तैंतालीस के लिए वाक्यों को चयन करना है, एक शब्द का चयन करना है। क्वेश्चन है कि जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके उसे क्या कहा जाता है। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए कि जो अपने स्थान या स्थिति से अलग ना किया जा सके, बयालीस को ऑप्शन बनेगा ए नंबर, इसे बोलेंगे अच्युत बोला जाता है। ऑप्शन बनेगा क्या? ए नंबर इसका राइट हो जाएगा। यहीं पर एक शब्द होता है जो आपका अटल है, तो अटल मतलब क्या होता है? अटल मतलब होता है जो अपनी बात से ना टले, जो अपनी बात से ना टले उसे हम लोग अटल कहा जाता है, याद रखिएगा। यहाँ पर दिया है आदेश, अदेय, अदेय मतलब होता है जो दिया ना जा सके, जो दिया ना जा सके उसे अदेय कहा जाता है, याद रखिएगा, है ना। और यहाँ पर अटूट शब्द लिया है, अटूट मतलब क्या होता है? ना टूटने वाला, ना टूटने वाले को अटूट कहा जाता है, ठीक है। चलिए हाजिरी आपकी लग गई है, सभी लोग टाइम से आया करें। यहाँ पर देखो दिया है जीने की इच्छा के लिए शब्द आपको बताना है कि जीने की इच्छा के लिए कौन सा शब्द आपका सही हो जाएगा। देखिए तैंतालीस का ऑप्शन देखिए बी नंबर जो आपका दिया है जिजीविषा, यहाँ से क्वेश्चन एक बनता ही बनता है, इस वाले क्वेश्चन से हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आपसे बना जाता है। देखो यहाँ पर जब पूछे जीने की इच्छा तो आपको बताना है जिजीविषा बताना है, लेकिन यहीं पर जो एक शब्द दिया है जिज्ञासु, जिज्ञासु क्या होता है? जिज्ञासु मतलब होता है जो जानने का उत्सुक हो, क्या? जो जानने का उत्सुक हो, जानने का, तो उसे हम जिज्ञासु कहते हैं। अच्छा जिज्ञासु क्या होता है? जिज्ञासु, जिज्ञासु मतलब होता है जो जीत या विजय का इच्छुक हो। लिख लीजिएगा ये चारों ऑप्शन, जो जीत या विजय का इच्छुक होता है उसे जिज्ञासु कहा जाता है। और यहाँ पर दिया है पिपास, पिपास मतलब होता है जो पीने का इच्छुक हो या जो प्यासा हो उसे हम पिपास कहते हैं। चार में एक हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आता ही आता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन दिया है, कह रहे सख्यागमन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? चलिए जहां पर बताना है कि साख्यागमन, इसे तोड़िएगा तो बनेगा क्या? सखी धन आगमन निकलेगा। क्या निकलेगा? सखी धन आगमन, जो कि ऑप्शन ए नंबर ही आपका राइट यहाँ पर हो जाएगा, सखी धन आगमन बन जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं जैसे आपका आंसर है कौन सा, ए नंबर आपका हो गया है। चलिए आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन दिया है। अच्छा इसमें जो आपकी संधि है वो आपकी कौन सी है? यहाँ पर एक पॉइंट पूछना है आप लोगों से कि इसमें जो संधि है वो आपकी कौन सी है। तो देखो हमने बताया था या के साथ आधा अक्षर मिला है, इसका मतलब आपका ये कौन सी हो जाएगी? यण संधि है। कौन सी है? यण संधि। वेरी गुड, बहुत अच्छे। आगे बताइए, कह रहा है जब किसी बात कि जब किसी सामान्य बात का विशेष बात से तथा विशेष बात का सामान्य बात से समर्थन किया जाए वहां कौन सा अलंकार हो जाएगा? चलिए यहाँ पर बताइए, जब किसी सामान्य बात का विशेष बात से और विशेष बात का सामान्य बात से समर्थन कर दिया जाए वहां कौन सा अलंकार हो जाता है? चलिए बहुत अच्छे। देखिए 45 की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन इनमें से क्या हो जाएगा? यहाँ पर 45 का जो ऑप्शन है सी हो जाएगा, इसे अर्थांतरा अर्थान्यास, क्या बोल देंगे? अर्थान्यास अलंकार कहा जाता है। ये एक नया अलंकार है, लेकिन वर्तमान में देखा जाए 2022 में ये कई एग्जामों में पूछा गया है। तो इसकी थ्योरी से आपको हमेशा याद रहना है कि जब सामान्य बात को विशेष से और विशेष को सामान्य बात में समर्थन किया जाए तो वहां पर होता है अर्थान्यास अलंकार होता है। इसे नोट कर सकते हैं, पूछा जा रहा है। आगे बढ़िए, कह रहा है अशुद्ध वाक्य का चयन करना है, छियालीस नंबर में अशुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा? तो देखिए कामायनी उच्च कोटि का काव्य है, अच्छी बात है, है ना, जो आपका कामायनी है उच्च कोटि का काव्य है, ये तो सही दिया गया है। कह रहा है माता पिता पूजनीय है, तो देखो ये जो आपका दिया है पूजनीय, तो क्या सही दिया है क्या भाई?
ये जो पूजनीय दिया है क्या सही दिया है क्या? हमने बताया है कि जो पूजनीय होता है वो आपको इस प्रकार से लिखा जाता है, पूजनीय, इस प्रकार से ही सही माना जाता है, तो ऑप्शन बी गलत हो गया, है ना। आगे बढ़िए, कह रहे छायादार शब्द किस का उदाहरण है? छायादार दिया है, छायादार, जैसे आपका छायादार हो गया या रेलगाड़ी हो गया, सीलबंद हो गया, है ना। ये जो शब्द होते हैं आपके संकर शब्द होते हैं। संकर शब्द मतलब होता है जो दो चीजों से मिलकर बने हों, अर्थात दो भाषाओं से मिलकर बने हों। तो यहाँ पर देखिए छाया और दार लिखा है, है ना, तो आपका आंसर क्या हो गया यहाँ पर डी संकर शब्द आपका हो गया। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द भाववाचक संज्ञा हैं। देखो यहाँ पर बताना है कि सभी जो आपके शब्द हों वो आपके भाव को ही दर्शा रहा हो। तो भाव को दर्शाने वाले में देखिए कह रहे हैं अमीर गरीब समूह और मिठास, तो समूह तो आपका होगा नहीं। जवानी दे दिया गया है, ये भी आपका दिया, जवानी खटास पुस्तक दे दिया गया है, है ना। रसीला कड़वाहट बुढ़ापा उन्नति, देखिए ऑप्शन मिल चुका है। ऑप्शन कहाँ पे मिल गया है? अड़तालीस नंबर में, अड़तालीस को ऑप्शन सी वाला है भाई। देखिए यहाँ पर बी नंबर किसी ने दिया था बी नंबर, लेकिन उसे डिलीट भी कर दिया है, हमारी निगाह पड़ गई है। देखो यहाँ पर रसीला कड़वाहट बुढ़ापा उन्नति, ये है आपकी भाववाचक संज्ञा है, है ना। ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर। हमारे नजरों से कोई बच नहीं सकता है। देखिए यहाँ पर देखो दिया है नीचे लोकोक्तियां और उनके अर्थ दिए गए हैं, इनमें गलत अर्थ वाली लोकोक्ति का आपको बताना है, यहाँ पर क्या हो जाएगा। तो देखिए दिया है आगे नाथ ना पीछे पगहा, मतलब इसे कहते हैं बंधनहीन, बिल्कुल सही है, ना उनके आगे है ना उनके पीछे, बिल्कुल छूटा हुआ है ना, तो बंधनहीन होगा। तीन तेरह होना, भाई जब तीन तेरह हो जाएंगे इसका मतलब होता है कि संगठित होना, मतलब यहाँ पर जो संगठित होना है ये गलत हो जाएगा। तीन तेरह में हो जाता है जो अस्त व्यस्त होते हैं, चारों तरफ इधर हो जाते हैं, तो आपका आंसर बी नंबर क्या हो गया, गलत हो गया। एक टकसाल के ढले, तो आपके जैसे सिक्का होता है ना, तो टकसाल में ढलते हैं, मतलब एक समान होते हैं, उनका जो ढांचा होता है, साइज होता है, एक ऐसे होता है। आंख के अंधे गांठ के पूरे, मतलब मूर्ख लेकिन धनवान, है ना। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा है गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है। चलिए जल्दी जल्दीबाजी में गलती हो गया, हमें भी पता है कि आपको आपसे जल्दीबाजी में गलती हुई है। चलिए गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ पचास नंबर में ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर दुर्लभ वस्तु, है ना, क्योंकि जल्दी आपको तो वही गूलर का फूल तो मिलेगा नहीं, तो ऐसी वस्तु को दुर्लभ वस्तु कहा जाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला मैंने राधा के लिए कपड़े खरीदे, इस वाक्य में कारक आपको बताना है। मैंने राधा के लिए कपड़े खरीदे, यहाँ पर आपको कारक बताना है। कारक पढ़ लेंगे तो आपको दो नंबर तो मिल ही जाएंगे, है ना। यहाँ पर देखिए इक्यावन नंबर में ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर संप्रदान कारक हो जाएगा। ठीक है, काफी स्पीड के साथ पढ़ा रहे हैं और इससे ज्यादा स्पीड को हमको बुलेट ट्रेन बनाना है क्या भाई, हमको क्या बुलेट ट्रेन बनाना है? इतनी और स्पीड चलाइए, इतनी स्पीड में कम से कम नए बच्चे हैं तो कम से कम उनको तैयारी हो रही होगी, अच्छे समझ में आ रहा होगा, है ना। तो देखिए इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका अस्सी नंबर संप्रदान कारक आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर राधा के लिए के लिए भाई संप्रदान होता है क्या, क्यों भाई के लिए जो आपका दिया है संप्रदान हो जाएगा क्या भाई, यहाँ पर संप्रदान में होता है को के लिए, तो को के लिए संप्रदान को के लिए, है ना, सही है। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि किस भाव की परिपक्व अवस्था को रस कहा जाता है। यहाँ पर बताइएगा, कह रहा आपसे यहाँ पर किस भाव की परिपक्व अवस्था को रस कहा जाता है? तो देखिए बावन नंबर में ऑप्शन है आपका डी नंबर, यहाँ पर स्थायी भाव। क्या? स्थायी भाव की परिपक्व अवस्था को ही रस कहा जाता है। रस की अगर हम बात करते हैं तो रस की संख्या जो होती है, स्थायी भाव की संख्या होती है, स्थायी भाव की संख्या आपकी नौ होती है। यहाँ पर आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है, तिरंगा में कौन सा समास है? यहाँ पर देखें ये क्वेश्चन आपका अपवाद में आपका रहता है, लेकिन ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है, क्या बहुव्रीहि नहीं दिया है। तो सिंपल सी बात है कि आप तुरंत जवाब दे सकते हैं कि यहाँ पर आपका द्विगु समास हो जाएगा, तिरंगा में द्विगु समास हो जाएगा। मतलब इसका पूर्व पद होता है संख्यावाची और उसमें समूह का बोध होता है, और जब समूह का बोध होता है तो आपका आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका द्विगु समास होगा। अब यहाँ पर देखो एक शब्द हमने नाम लिया है समूह, क्या नाम लिया है? समूह लिया है। अब कभी-कभी आप लोगों के दिमाग में होता है कि नहीं ये तो बहुव्रीहि में भी कर सकते हैं, लेकिन एक शब्द होता है समूह जब होता है तभी कहेंगे, है ना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है अभ्यंतर का सही अर्थ इनमें से क्या होता है? चलिए जवाब देना है आपका आंसर में से क्या हो जाएगा। तो देखिए अभ्यंतर का सही अर्थ यहाँ पर चौवन नंबर में ऑप्शन डी हो जाएगा, किसी वस्तु का भीतरी भाग जो होता है उसे उसे अभ्यंतर कहा जाता है, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा जाता है? यहाँ पर देखिए अभी हाल ही में क्वेश्चन आपका पूछा भी गया था, तो काशिका जो कहा जाता है ये कहाँ की बोली को कहते हैं? तो आपके नाम से ही पता चल रहा होगा, यहाँ पर देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि जो आपके वाराणसी वाले हैं, वाराणसी वाले हैं, यहाँ की बोली को काशिका कहा जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका सी नंबर है, राइट हो जाएगा। अभी बहुत ऐसे भी शेर शेरनी जुड़े हैं जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो भैया जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार थोड़ा निगाह निगाह जो है उठा कर देख लीजिए, अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और इसके बाद कमेंट करते रहिएगा। तो देखिए आपका सी हो गया। आगे बढ़िए, कह रहे हैं समूहार्थक शब्द को चिन्हित कीजिए। समूह जहां पर आपको पता है समूह दिया हो, समूह में आपको देखिए आपका दिया है स्वस्थ, पुरुष, गमला और गुलाब। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपको लगेगा कि अब इसमें क्या किया जाए, इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ए नंबर हो जाएगा, जो आपका स्तवक दिया है, स्तवक। स्तवक होता क्या है ये आप लोग बताइए। स्तवक जो होता है होता क्या है, नया क्वेश्चन आपको लग रहा हो तो स्क्रीनशॉट लीजिएगा, हम आपको बता रहे हैं। तो देखो स्तवक मतलब होता है यहाँ पर फूलों का गुच्छा। क्या होता है? फूलों का जो गुच्छा होता है उसे स्तवक कहते हैं, या हम लोग गुलदस्ता भी कह सकते हैं, जो भी आपका हो तो उसे हम गुलदस्ता कह देंगे, है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ए नंबर। आगे बढ़ते हुए क्वेश्चन दिया है जूही की कली कविता के जो कवि हैं वो आपके कौन से हैं? चलिए जूही की कली कविता के जो कवि हैं सभी लोगों के पहले से ही ऑलरेडी जवाब आ चुका है निराला। निराला की अगर बात करते हैं तो इनका पूरा नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, क्योंकि निराला जो आपका है इनका उपनाम है। कोई भी उपनाम होता है वो सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंदर ही होता है, ये भी पॉइंट आपको याद रख लेना है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का चयन करना है, मिश्र वाक्य का चयन करना है अट्ठावन नंबर में। चलिए यहाँ पर बताइए, यहाँ पर अट्ठावन नंबर में मिश्र वाक्य कौन सा हो जाएगा? मिश्र वाक्य की हमने पहचान बताया है, जो भी स्टूडेंट नए हैं वो हमारे प्लेलिस्ट में थ्योरी की वीडियो देखें या आप कहीं से भी तैयार कर सकते हैं, हमने बता दिया है। आप किसी भी चैनल से किसी बुक से आप थ्योरी तैयार कर लीजिए, आपको प्रैक्टिस सेट हमारे यहाँ पर जबरदस्त तरीके से कराया जाता है। थ्योरी के भी वीडियो बने हैं, थ्योरी भी आप लोग देख सकते हैं। तो देखो यहाँ पर आपका अट्ठावन नंबर में ऑप्शन सी कि जो विद्यार्थी परिश्रमी है वह अवश्य सफल होता है। तो देखो जो शब्द आपको दिया है और जो ही शब्द आपको पता चल जाता है, जैसे क्या होता है जहां, वहां, तो, यदि, जैसा, इधर उधर, है ना, ये शब्द ही पहचान होते हैं किसके, आपके मिश्र वाक्य के ही होते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए बातें ज़्यादा हो रही हैं क्लास में, है ना, बातें बंद करिए, पढ़ाई पर फोकस करिए, है ना। दुर्घटना घटी कब? जब आपका ध्यान भटका तभी दुर्घटना घटेगी। देखो यहाँ पर दिया है अंबुज और अंबुद, अंबुज और अंबुद, इसको हमने कई बार आपको बताया है कि देखो जब दा लग जाता है, लास्ट में दा लग जाता है, तो इसका मतलब ये बादल वाला हो गया, और जा हो गया इसका मतलब ये जो जल में उत्पन्न होता है कमल वाला हो गया। तो आपका आंसर देखिए जा से हो गया क्या, कमल में, क्योंकि जा मतलब जल, जल में आपका हो गया, और दा मतलब बादल, तो आपका बादल हो गया। अब कुछ लोग नए होंगे तो हमारे लैंग्वेज को नहीं समझ पा रहे हैं। हमने कहा था जब भी कभी पर्यायवाची में दा लग जाता है तो नाइन्टी नाइन परसेंट, एक परसेंट छोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग वो बादल का ही पर्यायवाची, क्योंकि यहाँ पर भी दा लगा हुआ है, ये पहचान हमने बताया था थोड़ा आप लोगों के लिए। आगे बताइए, दो समानार्थी शब्दों की पुनरुक्ति के बीच में किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? देखो यहाँ पर समानार्थी दिया है, समानार्थी मतलब जो समान अर्थ देते हैं, है ना। जैसे आपका होता है धीरे धीरे, क्या हो गया, धीरे, और इसके बाद धीरे। तो यहाँ पर देखो समानार्थी है ना, बीच में आपका हो गया योजक, तो यही इसका हो गया आंसर सी नंबर योजक हो गया। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है पत्थर का पर्यायवाची नहीं है, पत्थर का पर्यायवाची क्या होता है, अभी हाल ही में क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए भाई यहाँ पर पत्थर का पर्यायवाची यहाँ पर पाहन होता है, और क्या होता है, उपल होता है, और क्या होता है यहाँ पर उरग होता है क्या भाई। यहाँ पर देखिए आपका जो इकसठ नंबर है, इकसठ नंबर में तो भैया क्या यहाँ पर उरग भी होता है, उरग नहीं होता है, पाषाण तो होता है, उरग नहीं होगा। ऑप्शन डी नंबर आपका राइट हो जाएगा, उरग। अच्छा उरग होता किसका है ये बता दीजिए आप लोग। उरग होता है फुस का, फुस मतलब यहाँ पर नाग हो गया, क्योंकि सभी लोग संकेत दे रहे हैं फुस मतलब नाग, तो आपका आंसर क्या हो गया यहाँ पर, ये नाग का पर्यायवाची हो जाएगा, मतलब सर्प का पर्यायवाची हो जाएगा। ठीक है, इसके पर्यायवाची अहि, नाग, भुजंग, विषधर, व्याल, हाँ, पनंग ये होते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर देखो क्या है कि ऐसे क्वेश्चनों में जो पहला आपका होता है स्थिर होता है और सिक्स नंबर भी स्थिर होता है, जो अल्टरनेट होते हैं वो आपके या अलावा होते हैं, बस इन्हीं को उचित क्रम में लगाना है और उचित क्रम लगा लेंगे तो एक नंबर आपकी झोली में आ जाएगा। तो इसको पहला स्थिर कर लीजिए और इसको भी अपनी जगह स्थिर कर लीजिए। अब इन्हीं में कोई परिवर्तन होगा, इन्हीं परिवर्तन को आपको देखना है। तो चलिए देख लीजिए, कह रहे हैं आप सबको धोखा, आप सबको धोखा, धोखा, धोखा दे सकते हैं, दे सकते हैं, दे सकते हैं, दे सकते हैं, खुद को नहीं, खुद को नहीं, खुद को नहीं धोखा दे सकते हो, पर, पर यहाँ पर देखो ये आपका ला हो गया है ना। अब देखो आप आंसर मिल गया, कौन सा, डी वाला आंसर मिल गया ना, आंसर डी वाला हो गया। अगर एक दो अरेंज हो गए तो सब आपके अरेंज हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे हैं परिमाणवाचक क्रिया विशेषण आपको बताना है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा तिरसठ नंबर में, तो परिमाण में यहाँ पर दिया है क्षण भर, निसंदेश, अन्यत्र और आपका अत्यंत। बताइए, थोड़ा सोच समझ के जवाब दीजिएगा, गलती मत करिएगा, इसमें गलतियां आ रही हैं भाई, यहाँ पर देखो गलतियां मिल रही हैं। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण भी होना चाहिए, क्या क्रिया विशेषण भी होना चाहिए इसमें। तो यहाँ पर तिरसठ को ऑप्शन डी वाला जाएगा, अत्यंत जो दिया गया है अत्यंत, इसमें परिमाण भी है और यहाँ पर आपका क्रिया भी है। हमने बताया था कि क्रिया विशेषण आपके मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं। एक तो स्थान होता है, दूसरा कालवाचक, तीसरा परिमाण और चौथा रीतिवाचक होता है। इन सबको पढ़ लीजिएगा अच्छे से। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर प्रश्न संख्या गद्यांश है ना, गद्यांश को पढ़ना है, लेकिन प्राचीन समय में भारत विश्व में शिक्षा का, और इसको हमने देखो लेखपाल के मॉडल पेपर में आपको आज सॉल्व भी कराया था। तो हम तभी हम कहते हैं कि कोई भी हमारी क्लास होती है उसमें आप देखते रहेंगे, ऐसे गद्यांश आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आप ही लोग बताइए हमने क्या सॉल्व करवाया है या नहीं सॉल्व करवाया है। देख लीजिए आप लोग तुरंत जवाब देखो। यहाँ पर दिया प्राचीन समय में विश्व में शिक्षा और संस्कृति का जो प्रमुख केंद्र था कौन था, तो यहाँ पर आप कहोगे भारत था, है ना। अगला दिया गया है प्राचीन शिक्षण संस्थाएं ध्यान देती थी, प्राचीन शिक्षण संस्थाएं जो ध्यान देती थी वो किस पर, तो विद्यार्थी के चौमुखी विकास पर ध्यान देती थी, है ना। और अगला दिया गया है कि नवीन शिक्षा प्रणाली में विद्यार्थियों को प्रेरित किया जाता है किस पर, तो भैया ये प्रेरित किया जाता है कि राष्ट्रहित के कार्य करने के लिए होता है। और अगला है कि नवीन शिक्षा में जो व्यवहारिक शिक्षा होती है वो किस पर बल देता है, तो भैया यहाँ पर जो बल देता है किस पर, तो विद्यार्थियों के नैतिक, शारीरिक और मानसिक विकास से। सड़सठ का ऑप्शन सी वाला आपका हो जाएगा। चलिए ये तो रही बात गद्यांश की। अब आते हैं किसमें, पुस्तकी शब्द में प्रत्यय कौन सा है। पुस्तकी शब्द में जो प्रत्यय है वो आपको बताना है भाई साहब, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। पुस्तकी में आपको बताना है यहाँ पर जो प्रत्यय है वो आपका कौन सा है, अड़सठ नंबर में। अड़सठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो देखो इसको आप तोड़ेंगे, इसे जब आप तोड़ेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, एक निकलेगा पुस्तक और बाद में लगी हुई है बड़ी ई और बड़ी ई लगी है तो आप लगाइएगा सी वाला, यहाँ पर आंसर आपका सी हो गया, है ना। अगला यहाँ पर देखो दिया है वाक्य में त्रुटि भाग दिया गया है और त्रुटि नहीं है तो आपको डी लगा देना है, है ना। तो चलिए मिलाइए कहाँ पर त्रुटि है। कह रहे हैं अनेक अध्यापकों, अनेक अध्यापकों, शिक्षाविदों तथा भाषा शास्त्रियों का सहयोग मिला है। यहाँ पर त्रुटि मिली या नहीं मिली भाई? यहाँ पर देखिए अनेक अध्यापक, यहाँ पर या तो आप लोग अनेक अध्यापकों कर ली, अध्यापक कर लीजिए, क्योंकि अनेक अध्यापक है तो ऑलरेडी यहाँ पर ये जो अध्यापकों है नहीं लगाना चाहिए, तो यहाँ पर आपका पहला ही पॉइंट में गड़बड़ी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है। चलिए बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद के द्वारा लिखित नहीं है। प्रेमचंद का क्वेश्चन यहाँ पर 2022 में पूछा जा रहा है भाई। प्रेमचंद की जितनी भी रचनाएं हैं ये सभी रचनाएं घोल कर पी जाइएगा, ठीक है ना, और ना पचे तो क्या करिए भाई, वो इनो पी लीजिएगा, है ना, तो ये आपको पूरी तरीके से रट जाएंगी। तो सत्तर का जो ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा कौन सा, देखो कायाकल्प है, रंगभूमि है, करभूमि है। यहाँ पर जो आपका ध्रुव स्वामिनी है किसकी है, ये जयशंकर प्रसाद की है, किसकी है, जयशंकर प्रसाद की है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर। अगला निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप का कवि है। चलिए भाई आप लोग संख्या में कम रहते हो, ऐसा क्या कारण है भाई, हम अच्छा नहीं पढ़ाते हैं क्या कोई, आप लोग बताइए थोड़ा सा, आ, जो फीडबैक होता है वो आप लोग जरूर दीजिएगा कि क्या हम अच्छा नहीं पढ़ाते हैं जो बच्चे नहीं जुड़ते हैं, या बच्चों को हमारी लैंग्वेज नहीं समझ में आती है, क्या कारण है जो बच्चे कम क्लास में आते हैं, किसका कारण भी क्या है, हम अच्छा नहीं पढ़ाते या स्पीड में पढ़ाते हैं या कम डिस्क्राइब करते हैं, कुछ रीजन हो तो हमें आप लोग जरूर सजेशन दीजिएगा, ठीक है ना। चलिए, जो त्रुटि होगा उसे हम सुधारने का प्रयास करेंगे। चलिए, कह रहे हैं कौन अष्टछाप का कवि। हाँ, एक चीज़ मत बोलिएगा कि सर आप नाम नहीं लेते हो, चाहे हमारी क्लास में दो बच्चे होंगे हम नाम नहीं लेंगे, नाम उसका तभी लेंगे जब सिलेक्शन होगा। नाम लेने की क्लास नहीं चलाते हैं, नाम दिलाने के लिए होता है, ठीक है ना। तो देखिए, अष्टछाप का कवि है इकहत्तर नंबर में, इकहत्तर का ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई? हाँ, बहुत लोग बोले नए नए बच्चे कि सर आप नाम नहीं लेते हो, है ना, इसीलिए हम नहीं आते हैं। तो नाम लेने से भाई क्या है, टाइम पास करना है तो नाम लेते रहिए, हम तो टाइम पास नहीं करते हैं। चलिए, तो देखो यहाँ पर आपसे कह रहा है, कह रहा आपसे निम्नलिखित में कौन अष्टछाप का कवि है इकहत्तर नंबर में। तो यहाँ पर देखिए जो आपके सूरदास हैं, और देखो आपके 2022 में यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे ही पूछे जाना है, आपके कहाँ से, अष्टछाप से, ठीक है। अब ये किसी भी एग्जाम में पूछ सकता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपका बी नंबर सूरदास। अब आपको बता दें जो अष्टछाप है ये भक्तकालीन कवियों का क्या है, एक समूह है। क्या है आपका, समूह है। और इसमें कुंभन दास, सूरदास, कृष्णदास, परमानंद दास, गोविंद स्वामी, नंद स्वामी, है ना, नंद स्वामी जो आपके छीत स्वामी आपके थे, चतुर्भुज दास, इन्होंने अपने पद और कीर्ति में काफी श्री कृष्ण भगवान की लीलाओं का गुणगान किया है। तो इनकी संख्या क्या है, आठ है आपकी, ठीक है। आगे बताइए, कह रहा है वह बहुत मधुर गाता है, इसमें विशेषण शब्द आपको बताना है। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिएगा, आपका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए, डांटना तो हमारा काम ही है, डांटेंगे नहीं तो आप लोग सही नहीं रहोगे, है ना। आप लोग बातें करते हो, डांटेंगे नहीं तो बताओ हम घोल के क्या तुम्हें चीनी शक्कर खिलाएंगे। वह बहुत मधुर गाता है, इसमें प्राविशेषण पूछा है। और प्राविशेषण होता क्या है, हमने बहुत बार आपको पढ़ाया है कि जो प्राविशेषण होता है, प्राविशेषण ये विशेषण की विशेषता बताता है। तो आप कहेंगे कि सर यहाँ पर जो ऑप्शन है वो आपका बी नंबर बहुत ये क्या है, प्राविशेषण है, क्योंकि ये जो आपका मधुर है, मधुर ये विशेष है, और विशेष में यहाँ पर देखिए बहुत जो आपका हो गया प्राविशेषण हो गया, गाना यहाँ पर क्रिया हो गई, तो ऑप्शन बी नंबर बहुत हो गया। चलिए आगे बढ़िए, कह रहे निम्नलिखित में से किसको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी क्वेश्चन आपको मिलते हैं, यहाँ पर बताइएगा। तो देखो यहाँ पर साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे मिला है, तिहत्तर नंबर में ऑप्शन क्या बनेगा, ये है आपके नामवर सिंह। कौन है, नामवर सिंह। नामवर सिंह को कब मिला था, ये मिला था उन्नीस सौ इकहत्तर में। कब मिला था, उन्नीस सौ इकहत्तर में, कविता के नए प्रतिमान के लिए। किसके लिए, कविता के नए प्रतिमान के लिए मिला था, याद रखिएगा, है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किस भाषा से संबंधित है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस भाषा से है। तो भैया जो याद रखिएगा कि ज्ञानपीठ पुरस्कार ये आपके भारतीय साहित्य में जो आपकी सर्वोच्च पुरस्कार है और जो आपकी बाईस भाषाओं हैं, है ना, और इसकी शुरुआत आपकी उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। तो आंसर आपका हो जाएगा संविधान की आठवीं अनुसूची की सभी जो आपकी भाषाएं हैं उनमें दिया जाने वाला ये हिंदी साहित्य का सर्वोच्च पुरस्कार आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है कि जिस छंद में चार चरण होते हैं, है ना, जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, वह कौन सा आपका कह सकते हैं छंद होता है। वह छंद जो है वो आपका कौन सा है, सेवेंटी फाइव का ऑप्शन दीजिएगा।
चलिए 75 का जो ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर चौपाई क्या हो जाएगा? चौपाई में चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में चार प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है। और यहाँ पर अंत में दीर्घ गुरु के बाद ह्रस्व लघु आना वर्जित है, है ना, मतलब वहां पर डबल ही आना चाहिए। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में से कौन नहीं थे? यहाँ पर बताइए नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में से कौन नहीं थे? तो आपको बता दें कि नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना बाबू श्याम सुंदर दास थे, लेकिन इनके साथ कुछ और लोग थे जो इसमें स्थापना में मौजूद रहे थे। यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो देखिए दस जो चालीस नंबर है तो चालीस का ऑप्शन सी हो जाएगा रामचंद्र वर्मा, ये आपके शामिल नहीं रहे थे। शामिल कौन थे? बाबू श्याम सुंदर दास, पंडित राम नारायण मिश्र, ठाकुर शिव सिंह, शिव कुमार सिंह, ये आपके शामिल रहे थे। क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि स्थापना कब हुई थी, तो आपको बताना है 16 जुलाई अठारह सौ तिरानवे को वाराणसी में इसकी स्थापना हुई थी, याद रखिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 12 वर्ष लो कुकर जीवे और 13 लो जीए सी आर, यह पंक्ति है किसकी? तो देखो अभी आपके यूपी टेट एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछा भी गया था, है ना, कि ये जो पंक्ति है वो आपकी पूछी जाती है। तो देखो 12 वर्ष लो कुकर जीवे, जो कुकर होता है 12 वर्ष जुड़ता है और 13 जो होता है सीआर जुड़ता है, है ना। तो भैया यहाँ पर आप कहेंगे कि ये पंक्ति किसके है? आपके ऑप्शन डी, ये जगनी की पंक्ति है। किसकी है? जगनी है, जो कि ऑप्शन बनेगा यहाँ पर डी नंबर है। और याद रखिए यह जो पंक्ति लाई गई है वो परमाल रासो, और परमाल रासो को ही हम लोग कहते हैं आल्हा खंड के नाम से जानते हैं। अभी बीएड एग्जाम हुआ था, बीएड एग्जाम में भी क्वेश्चन आया था परमाल रासो का दूसरा नाम, यह पूछा गया था आल्हा खंड से रिलेटेड क्वेश्चन था, है ना। तो याद रखिए परमाल रासो को ही हम लोग आल्हा खंड के नाम से जानते हैं। आगे बताइएगा अमीर खुसरो का वास्तविक नाम इनमें से कौन था? अमीर खुसरो का वास्तविक नाम को बताना है, जवाब क्या हो जाएगा? What is कुकुर? कुकुर मतलब होता है कुत्ता, ठीक है, इतना नहीं जानते आप। What is कुत्ता मतलब what is कुकुर, कुकुर मतलब होता है कुत्ता, ठीक है। चलिए तो अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या होता है बयालीस नंबर में? तो यहाँ पर आपका नाम इनमें से हो जाएगा सी नंबर है, अबुल हसन था। क्या बात है? अबुल हसन जो कि ऑप्शन है यहाँ पर आपका कौन सा सी नंबर है राइट हो जाएगा। याद रखिए इनका जन्म हुआ था बारह सौ तिरपन में, बारह सौ तिरपन में उत्तर प्रदेश के वर्तमान कासगंज जिले के पटियाली नामक स्थान में हुआ था, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला है हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ इनमें से कौन सा हो जाएगा? तैंतालीस को ऑप्शन दीजिएगा। चलिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने लिया है और इन क्वेश्चन से ही आपका उद्धार होने वाला है। और ऐसे भी क्वेश्चन अगर आप लोग हिंदी साहित्य में नहीं पढ़ोगे तो कतई जीवन में उद्धार नहीं होगा, याद रखिएगा। अगर ऐसे भी क्वेश्चन हिंदी साहित्य में नहीं पढ़ोगे तो कतई जीवन में उद्धार नहीं होगा। पीईटी एग्जाम में भी आपकी हिंदी साहित्य आएगी और इससे ज़्यादा सरल भी नहीं आएगी, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पर दिया हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ आपका हो जाएगा सी पृथ्वीराज चौहान बनेगा क्या भाई? यहाँ पर हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ है आपका पृथ्वीराज चौहान, है ना। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपको हो जाएगा सी नंबर। अब क्वेश्चन ये हो जाता है कि ये लिखा किसने था? पृथ्वीराज चौहान जो लिखा था वो आपके चंद्रबरदाई ने लिखा था, है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है गोरा बादल की कथा किसके द्वारा रचित है? गोरा बादल की जो कथा है वो किसके द्वारा रचित है? चलिए हमारी बात को बुरा मत मानिएगा, हम सत्य बोलते हैं हमेशा, झूठ कभी नहीं बोलते हैं, सत्य पूरा पूरा बोलते हैं, है ना।
तो इसलिए हमारी बात को कभी बुरा मत मानिएगा, जो बोलते हैं सत्य बोलते हैं, जिनको लग जाए तो लग जाए, नहीं तो जाने दो। तो देखो यहाँ पर गोरा बादल की कथा किसके द्वारा रचित है? चवालीस नंबर में। चवालीस की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर है जटमल है। क्या? गोरा बादल की कथा किसके द्वारा? तो आपकी जटमल के द्वारा। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा, बी नंबर है राइट हो जाएगा। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, कह रहा है, कह रहा आपसे आदिकाल की रचना है, इनमें से बताइए कि कौन सी रचना आदिकाल की है, आदिकाल की रचना इनमें से कौन सी है। चलिए तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा पैंतालीस नंबर में। बच्चे बहुत समझदार हो गए हैं। चलिए यहाँ पर बताइए आदिकाल की रचना है वो आपकी कौन सी है? यहाँ पर हो जाएगा आपका खुमान रासो। कौन है? खुमान रासो, याद रखिए खुमान रासो आदिकाल की रचना है। और इसके रचनाकार कौन है? तो दलपत विजय है। कौन है आपके? याद रखिएगा दलपत विजय, दलपत विजय इसके क्या है आपके रचनाकार थे, याद रखिएगा। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि आदिकाल में पहेलियां लिखने वाले जो कवि थे वो आपके कौन थे? आदिकाल में पहेलियां लिखने वाले जो कवि थे वो आपके कौन थे? चलिए यहाँ पर जवाब देना है आपका राइट आंसर में से क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर छियालीस नंबर में अगर बात करते हैं तो देखिए भाई यहाँ पर जो आपकी खुसरो हैं, है ना, कौन आपके जो खुसरो हैं, इन्होंने क्या किया था, आपके पहेलियाँ, मुकरियाँ और खालिक बारियाँ, दो सुखने आदि प्रकार की रचनाएं इन्होंने किया था। ऑप्शन जाएगा बी नंबर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है भक्ति काल से, कह रहा आपसे कि सही विकल्प बताना है कि सूरदास को किस रस का सम्राट कहा गया है। बताइएगा कि सूरदास को किस रस का सम्राट कहा गया है। यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा। चलिए चलिए यहाँ पर जवाब देना है, है ना, हम टाइम को देखे हुए परेशान मत होइए। सूरदास को किस रस का सम्राट कहा गया है सैंतालीस नंबर में। तो देखिए भाई आपका जवाब हो जाएगा वात्सल रस। क्या बन जाएगा कि सूरदास जी जो थे ये वात्सल रस के सम्राट माने जाते हैं। इन्होंने श्रृंगार और शांत रसों को भी अत्यंत मार्मिक तरीके से अपनी रचनाओं में वर्णन किया है और उनमें वत्सलता ला दी है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका ए नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है कि तुलसीदास की भक्ति भावना किस प्रकार की थी। तुलसीदास की जो भक्ति भावना थी वो किस प्रकार की थी? 48 का ऑप्शन देना है, आपका जवाब क्या हो जाएगा। तो देखो तुलसीदास अपने आप को एक दास के रूप में प्रकट करते थे, अर्थात यहाँ पर दास भाव की भावना थे। वे स्वयं को सेवक और प्रभु को अपना मतलब कह सकते हैं राम को स्वामी मानते थे। तो सेवक और यहाँ पर स्वामी का एक नाता था। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका कौन सा, ए नंबर है राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास ये कौन से काल से संबंधित आपके कवि रहे हैं? बताइए कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास ये कौन के काल के कवि थे? यहाँ पर आंसर आपको देना है, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए भाई आपका तिरानवे की अगर हम बात करते, सॉरी उनचास नंबर की अगर हम बात करें तो आप कहेंगे कि सर ये है आपके भक्ति काल से, ये सभी भक्ति काल से जुड़े हुए हैं, ये भक्ति काल के क्या है आपके संत, संत हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि जो कबीरदास हैं निर्गुण मार्ग, निर्गुण मार्गी काव्यधारा के हैं, जबकि जो तुलसीदास हैं और सूरदास ये सगुण धारा के हैं, काव्य के हैं। ठीक है, आगे बढ़िए। सूरदास के गुरु कौन थे? यहाँ पर देख सकते हैं जिन लोगों ने बीएड 2022 में पेपर दिया होगा, बीएड 2022 में जिन लोगों ने पेपर दिया होगा उनको पता चल गया होगा कि ये क्वेश्चन बिल्कुल सेम टू सेम छपा हुआ था पेपर में कि सूरदास के जो गुरु हैं आपके कौन से हैं। हमने बताया है कि एक पेपर से एक क्वेश्चन पूरे के पूरे नहीं मिलते हैं, लेकिन प्रत्येक मॉडल पेपर से कहीं ना कहीं एक दो क्वेश्चन जरूर मिलते हैं और यही धीरे धीरे क्या होता है, घड़ा भर जाता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जवाब दीजिए, लाइव हो तो चाहे ना हो, क्या दिक्कत है, हम तो लाइव रहते हैं हमेशा, है ना। हमने बताया अपने अंतरात्मा से देखिए तो हम लाइव हैं, नहीं तो फिर ऑफलाइन है, है ना। तो देखिए सूरदास के जो गुरु थे वो आपके कौन थे? 50 नंबर का जो ऑप्शन है यहाँ पर बनेगा सी, वल्लभाचार्य हो जाएगा। सी नंबर है वल्लभाचार्य, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। वल्लभाचार्य ने क्या किया था? शुद्धाद्वैतावाद दार्शनिक मत को अपनाया था, पुष्टि मार्ग की स्थापना किया था। इनके पुत्र जो विट्ठलनाथ थे इन्होंने अष्टछाप की स्थापना भी किया था। चार इनके शिष्य थे, चार उनके शिष्य थे, कुल मिला के आठ हो गए थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए कि तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस में कितने कांड हैं? तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस में कितने कांड हैं? इक्यावन का जवाब दीजिएगा। इक्यावन की अगर हम बात कर लेते हैं तो आप लोग क्या जवाब दोगे? चलिए आप जवाब दोगे सात। कितने? यहाँ पर सात है। और इन सात में देखा जाए तो भैया जो आपके हैं रामचरितमानस में बालकांड है ना, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदरकांड, लंका कांड और आपका उत्तरकांड हो गया। अगला सूरदास के रचयिता कौन है? सूर सॉरी सूर सागर के जो रचयिता है वो आपके कौन है? सूर सागर के रचयिता हैं आपके सूरदास हैं। कौन है? सूरदास, जो कि ऑप्शन यहाँ पर डी नंबर है राइट हो जाएगा। इन्होंने दो तीन रचनाएं लिखा है जो आपको सपने में भी आपको याद रखना है, जैसे सूरसारा, सूरसारावली, सूरसागर और साहित्य लहरी। ये क्वेश्चन आपको हमेशा पीछा नहीं छोड़ा है हाई स्कूल से, ये हमेशा इनकी तीनों रचनाएं पूछी जाती हैं। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है रत्नावली दोहा संग्रह किसके द्वारा रचा गया है? रत्नावली दोहा संग्रह किसके द्वारा रचा गया है? यहाँ पर तिरपन का जवाब देना है। तो चलिए भाई यहाँ पर अगर हम आपसे बात करें तो आप कहेंगे कि भैया ये भी आपकी किसका है? रत्नावली दोहा संग्रह। तिरपन का ऑप्शन जो बनेगा क्या हो जाएगा? चलिए रत्नावली दोहा संग्रह किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये तुलसीदास की पत्नी रत्नावली द्वारा रचित भी मिलता है, है ना। प्रश्न में रत्नावली दोहा संग्रह का यहाँ पर नहीं है, तो भैया आप लोग आंसर में से क्या लगाएंगे? तुलसीदास लगा सकते हैं, है ना, तुलसीदास फिर आप लोग लगा सकते हैं या रत्नावली लगाएंगे। तुलसी रत्नावली दोहा संग्रह मुख्य रूप से देखो इसमें डिस्क्राइब भी किया गया है। कह रहा है मुरलीधर चतुर्वेदी की रचना रत्नावली, क्या है? मुरलीधर चतुर्वेदी की रचना रत्नावली, लघु दोहा संग्रह, दोहा रत्नावली आदि हैं। दोहा रत्नावली तुलसीदास की पत्नी रत्नावली द्वारा रचित है। तो देखो यहाँ पर ये जो रचना है इनकी पत्नी के द्वारा आपका है, तो रत्नावली आपका हो जाना चाहिए था, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है, कह रहे इनमें से कौन भक्तकालीन कवि नहीं है? इसमें सबको एक साथ कर दिया है, मतलब इसमें सबको एक साथ कर दिया है। तुलसीदास होता है स्पेशल, हम तुलसीदास लगा सकते हैं, है ना। चलिए यहाँ पर दिया है इनमें से कौन भक्तिकालीन कवि नहीं है? भक्तिकालीन कवि नहीं है आपसे पूछा है चौवन नंबर में। ऑप्शन बनेगा ए नंबर आपका बिहारी। बिहारी भाई ये भक्तिकालीन नहीं है। ये बताइए जो बिहारी है वो कौन से काल से संबंधित है? ये कौन से काल से संबंधित है बिहारी? यहाँ पर जो आप दीजिएगा बिहारी कौन से काल से हैं, तो ये रीत काल के हैं, याद रखिए रीत काल के कवि हैं आपके। इन्होंने लगभग सात सौ तेरह दोहे लिखे हैं, जो कि बिहारी सतसई इनकी सबसे महत्वपूर्ण आपकी रचना है। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, कबीर की भक्ति का जो स्वरूप है वो आपका कैसा है? कबीर की भक्ति का जो स्वरूप है वो कैसा है? यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा? तो चलिए भाई, कबीर की भक्ति का जो स्वरूप था वो कैसा था? यहाँ पर आंसर आपका बनेगा निर्गुण था। कैसा था? निर्गुण था। ऑप्शन डी हो जाएगा। ये कबीर की भक्ति का जो स्वरूप है वो निर्गुण है। वह निर्गुण और निराकार ब्रह्मा की उपासना करते थे। बीजक उनकी रचना है और कबीर की भाषा को पंचमेड़, खिचड़ी या सदुकड़ी कहा जाता है और इन्हें वाणी का डायरेक्टर भी कहा जाता है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया है कबीर दास की भाषा कौन सी थी? कबीर दास की जो भाषा थी वो आपकी कौन सी थी? यहाँ पर जवाब देना है कबीर दास की जो भाषा थी वो आपकी कौन थी? तो आप कहेंगे कि सर अभी अभी आपने पढ़ाया कि इनकी भाषा सदुकड़ी थी, अर्थात पंचमेल खिचड़ी थी, तो ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर। अब यहाँ पर देखिए कुछ विद्वान हैं, इन्होंने इनको कई रूपों में बताया है कि जो पंचमेल खिचड़ी कहा है वो किसने, तो श्याम सुंदर दास ने इनकी भाषा को पंचमेल खिचड़ी कहा है और वहीं पर सदुकड़ी जो कहा है वो रामचंद्र शुक्ल ने कहा है और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इनकी भाषा को भाषा के डायरेक्टर के रूप में पुकारा है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? विनय पत्रिका की जो भाषा है वो आपकी कौन सी है? यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा, इसका जवाब आपको देना है। तो देखिए भाई आपका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए सत्तावन नंबर में ऑप्शन सी हो जाएगा, विनय पत्रिका ब्रज भाषा की है, ब्रज भाषा की है। अगला बताइएगा, कह रहा आपसे निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप का कवि हैं? अष्टछाप के कवि इनमें जो हैं वो आपके कौन से हैं? तो देखिए भाई अष्टछाप में मीराबाई तो होंगी नहीं, यहाँ पर आपके सूरदास पक्के हैं आपके हैं, तो सूरदास आंसर आपका हो गया, ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। और इसी के साथ यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन दिया है, अष्टछाप के कवि नहीं है, अष्टछाप के कवि नहीं है, यहाँ पर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, है ना। और यही सेम टू सेम क्वेश्चन अभी 2022 में बीएड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, सेम टू सेम। मतलब आज की क्लास से देखा जाए तो बीएड एग्जाम की कम से कम पाँच से छह क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। हमने आपको बताया है कि आप लोग हमारी क्लास को एक महीना लेकर देखिए और एक महीना के बाद आपको लगेगा कि नहीं हिंदी हमको आने लगी है। हाँ देखिए जो कमियां होती हैं आप लोग कह सकते हैं थ्योरी से कंप्लीट कर सकते हैं, बुक से कंप्लीट कर सकते हैं, किसी भी चैनल से कर सकते हैं। अगर आपकी थ्योरी कंप्लीट है तो फास्ट रिवीजन और बेहतरीन रिवीजन आप हमारे चैनल में कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज की क्लास, धन्यवाद सभी को, जय हिंद सभी को, वंदे मातरम, गुड नाइट, शुभ रात्रि।